यदि एक वृत्त की परिधि अट्ठासी सेंटीमीटर है तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा? यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, इन्हीं चारों में एक क्या है, सत्य है कि परिधि बराबर टू पाई आर, ये अट्ठासी है, two pi r, r equal to हो जाएगा टू पाई, ये आ जाएगा चौवालीस बटा पाई आर, या इसका वैल्यू रख दो चौवालीस बाईस बटा सात, तो आर का चौदह सेंटीमीटर। अब लिखना वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, बाईस बटा नहीं पाई रहने दो, पाई चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे पाई, ये सेंटीमीटर स्क्वायर में, सेंटीमीटर स्क्वायर से भी होगा, ठीक है, ये वाला क्या होगा, सत्य होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है। दूसरा है, एक तार बयालीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के रूप में है, मतलब बयालीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले R equal to forty two वृत्त के रूप में है। अब इसको एक वर्ग में बना दिया गया, इसकी जो परिधि है इसकी परिधि के बराबर है, दोनों परिधि आपस में क्या है, बराबर है, होगा ना। तो यहाँ से परिधि निकाल लेते हैं, वृत्त का परिधि, वृत्त का परिधि अब बराबर हो जाएगा वर्ग का परिधि बराबर वर्ग परिमाप हो जाएगा, ये परिधि नहीं होगा परिमाप होगा, ठीक। तो वृत्त का हो जाएगा टू पाई आर, इसका फोर इंटू भुजा होता है, वर्ग का क्या होता है, फोर इंटू भुजा, टू पाई का मान बाईस बटा सात, यहाँ पर बयालीस, अब फोर इंटू भुजा, इसी का भुजा क्या करना है वर्ग का, सात छंग बयालीस और ये दो दूना चार, दो से ग्यारह, तो भुजा इक्वल टू छाछठ सेंटीमीटर, कितना आ जाएगा, छाछठ सेंटीमीटर। कौन सा विकल्प है, ये दूसरा इसका सत्य होगा। चलिए अगला क्वेश्चन, यदि किसी समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई क्रमशः आठ सेंटीमीटर और 0.14 मीटर हो तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा। देखो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर जो फार्मूला होता है वन बाई टू विकर्णों का गुणनफल होता है, विकर्णों का गुणनफल होता है। अब यहाँ पर विकर्ण एक सेंटीमीटर में दिया है, क्या मीटर में दिया है, इसको भी सेंटीमीटर में चेंज कर लो। गलती यही होगा कि ये सेंटीमीटर में है ये मीटर में है, ऐसे गुना कर देंगे तो ये गलत आ जाएगा। तो जैसे ही सेंटीमीटर, एक मीटर बराबर सौ से गुना करेंगे तो चौदह सेंटीमीटर आ जाएगा। तो आठ और चौदह ध्यान देना है, आठ और चौदह। यदि चित्र की बात करें तो ऐसा चित्र बनेगा, यही इसके विकर्ण है, यही इसके क्या है, विकर्ण है। तो वन बाई टू आठ और यहाँ पर फोर्टीन, छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। कौन सा विकल्प इसमें है? छप्पन, हाँ ये है। लास्ट वाला विकल्प क्या होगा? चलिए, एक घोड़ा 28 मीटर लंबी रस्सी द्वारा एक खंभे में बंधा हुआ है, घोड़े द्वारा घास चरने का क्षेत्रफल क्या होगा? एक यहाँ पर खंभा, ये 28 मीटर, कितना? 28 मीटर लंबा एक घोड़ा घास चर रहा है, तो ये पूरा क्षेत्रफल किसका होगा? वृत्त का। वृत्त का क्षेत्रफल बराबर पाई आर स्क्वायर, पाई का मान बाईस बटा सात और आर का वैल्यू अट्ठाईस, अट्ठाईस से अट्ठाईस, सात चौका अट्ठाईस, बाईस चौका अट्ठासी, और अट्ठासी में अट्ठाईस का गुना करोगे तो चौबीस चौंसठ आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए, एक समद्विबाहु त्रिभुज जिसकी दोनों समान भुजाएं, लंबाई कितना है? तेरह और नहीं आधार चौबीस है। देखो ये तेरह हो गया, ये भी तेरह और ये चौबीस, इस पर लंब डाल दोगे तो ये बारह हो जाएगा। यदि एक का आ जाएगा, इसका डबल कर दोगे तब भी आ जाएगा। तो समकोण त्रिभुज का समकोण, देखो मैं एक तरीका तो ये बता दे रहा हूँ, बाकी एक तरीका एक है कि समद्विबाहु त्रिभुज का जो फार्मूला होता है four A square minus B square, उससे भी आ जाएगा, और इसको आधा करके बारह बारह करके डबल भी कर सकते हो, ठीक। तो पहला इससे लिखते हैं, और तीसरा यह है कि वो जो हीरोन का सूत्र होता है रूट में S S minus A S minus B S minus C, इससे भी आ जाएगा। ए का मान तेरह रखना, बी का मान भी तेरह और सी का मान चौबीस, इससे भी आ जाएगा। मतलब तीन तरीका है, कितना? तीन तरीका। इससे भी क्षेत्रफल आ जाएगा, समकोण इससे भी आएगा, वन बाई टू आधार गुणे लंब। लंब कितना आएगा? यदि ये बारह है, ये तेरह है, तो लंब कितना आ जाएगा? पाइथागोरस प्रमेय से पाँच आएगा, पचम पच्चीस बारह बारह एक सौ चौवालीस, सही है। तो यहाँ पर बारह और ये पाँच, छः पंचे तीस। यदि ये तीस एक का क्षेत्रफल आ रहा है तो इसका डबल कर दो, ये कितना आ जाएगा? साठ, साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। नहीं समझे? अरे समकोण एक बना दो, हाँ एक समकोण का आ गया, इसका डबल कर देना, ये पूरे का आ जाएगा, ठीक। इससे भी हल कर सकते हो, इससे बाकी एक समद्विबाहु त्रिभुज का जो फार्मूला होता है उससे भी हल कर सकते हो, इस मेथड से भी। हीरोन का सूत्र सभी में कार्य करेगा। चलिए अगला है क्वेश्चन, एक त्रिभुज की भुजाओं की लंबाइयों का अनुपात। देखो जो लंबाई है तीन अनुपाते चार अनुपाते पाँच है और इनका परिमाप दिया है। परिमाप का मतलब तीनों भुजाओं का योग, पाँच चार नौ तीन बारह, अरे बारह ना होकर कितना है? एक सौ चौवालीस, बारह ब्रह्म में एक सौ चौवालीस, बारह पंचे साठ, बारह चौका अड़तालीस, बारह तिया छत्तीस, मतलब एक भुजा छत्तीस, दूसरी अड़तालीस और तीसरी साठ। अब क्या करना है? हीरोन का सूत्र लगा दो। हीरोन के सूत्र में सबसे जरूरी बात है यस का मान निकालना। यस बराबर A plus B plus C, अब बाई में क्या हो जाएगा? टू। तो ए का मान कितना है? थर्टी सिक्स, फोर्टी एट और सिक्सटी, बाई में टू। चलो जोड़ लो, कितना हो जाएगा? छत्तीस अड़तालीस, ये आठ छः चौदह, छः चार दस, दस तीन तेरह, एक सौ चौवालीस। ये तो जोड़ा ही गया था, ठीक। एक सौ चौवालीस का आधा कर दो, बहत्तर आ गया। अब इस फार्मूले पर रख दो, रूट में बहत्तर, बहत्तर माइनस छत्तीस और बहत्तर माइनस दूसरा अड़तालीस और बहत्तर माइनस साठ। चलो इसे सॉल्व करते हैं, दिख रहा है, लिख लो, लिख लो। चलो यहाँ देख लो इसको, सेवेंटी टू और यहाँ थर्टी सिक्स, ये ट्वेंटी फोर और ये ट्वेल्व। देखो बहत्तर, इसको लिख सकते हो बारह, अच्छा छत्तीस, यहाँ पर बारह, छत्तीस दूना बहत्तर हो जाएगा, बहत्तर गुणे बहत्तर, बारह गुणे बारह, डायरेक्ट गुणा नहीं करना है। अब बहत्तर बाहर हो जाएगा बारह, और इन दोनों का गुणा कर लो, आठ सौ चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर। कौन सा ये, ठीक। चलिए अगला देख लेते हैं। एक समकोण त्रिभुज कर्ण है, कर्ण दस है, दस सेमी है तथा आधार आठ सेंटीमीटर है, तो इसका परिमाप क्या होगा? ये दस सेंटीमीटर है या क्या है, आठ, आठ अठाई चौंसठ, ये अच्छा हो जाएगा पाइथागोरस प्रमेय से। कैसे होगा? दस का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर और प्लस ये लंब का स्क्वायर, दस दहमा सौ हो जाएगा, और ये आठ अठाई चौंसठ यल का स्क्वायर, यल का स्क्वायर मतलब छत्तीस, यल बराबर ये रूट में थर्टी सिक्स इक्वल टू ये छः आ जाए। अब इसका परिमाप पूछ रहा है तो तीनों भुजाओं का योग हो जाएगा। परिमाप ten plus six plus eight, आठ छः चौबीस आ जाएगा ये सेंटीमीटर। देखिए इसको मतलब तीन फार्मूले से हल कर सकते हो। एक फार्मूला ये भी होता है one by four B root में four A square minus B square, four यहाँ लिखोगे, बी का मान ट्वेंटी फोर और रूट में फोर ए का मान तेरह स्क्वायर और यहाँ पर बी चौबीस का स्क्वायर, चार छंग चौबीस और रूट में तेरह तिरानवे एक सौ उनहत्तर और चौबीस का पाँच सौ छिहत्तर। इससे भी ये आ जाएगा ये वाला क्वेश्चन।